गुड बॉर्णिंग स्टुडेंट्स स्वागे तत्व डशाड यूट्यूब चैनल पहरी स्टडी या उनलाइन थे क्वेस्टन बैंक क्लास 10 ली पार्ट नम्बर आगे अपना 13 जिन्दे विच आपको इंपोर्डेंट क्वेस्टन डिसकस कर जा रहे हैं अपने को लाइए चैप्टर 9th सम अप्लिकेशन साफ ट्रिग्नोमेट्री क्वेस्टन ये 2019 सी एक्जाम बे चाहा थी ताप आप अनुडिसकस कर दें क्वेस्टन की है देखो क्वेस्टन की कह रहे है अपने को ये अपने को ग्राउंड लेवल है ये अपने को ग्राउंड लेवल एथे जी सन है सूर्ज है ये ये कोई टावर है जिन्दी हाइट आपनू पता नी इन्दी हाइट नू मैं लेट कर ले आ है सब तो पहला टावर एथे सी जो अपने को सूर्ज है एथे सी गा ता जड़ा प्रश्याम है एथे एंगल बन रहे सी अंगल ओफ एलिवेशन जदो सूर्ज एथे सी एथे 60 डिवेशन बन रहे सी अंगल ओफ एलिवेशन वह सबाव सूर्ज थोड़ा या पिछे गया ता जो एंगल है एथे बन गया देट इस 30 डिगरी होना ने कहीं क्या किया के जड़ा यंदा लेंध ओव शैड़ है धेट इस 40 परटी मीटर लॉंगर जड़ा पहला सी ना उनदे ना तो 40 मीटर की जढ़ा हो गया परश्यामा पहला साथ डिगरी शी कुछ जड़ा कुछ परश्यामे दी लेंध सी गी जड पल जाए question है, end वेच आपके अंदा shortcut जरूर दसाँगे, पिए अंदा shortcut किया, shortcut नलके में solve कर सकते हैं, तब वीडियो नो end तक जरूर देखें, देखें, जो a वाली height है, that is equal to x, sorry distance, जो height है tower दी, that is equal to h, let h be the height of tower, and जो अपने कोल bc है, that is equal to x meter, bc अपने कोल किन्नी है, x meter, जो tower दी height है किन्नी है, bc अपने कोल किन्नी है, x meter, आप h नू find करना है, तो देखो जदो इस तरहां दी question होँदे है, जिन्दे वेच दो angle given होना, तो सब तो पहले आप h दी x वेच relation नू find करांगे, using triangle a, b and c, a angle आपना let करला है किन्ने degree है, 90 degree है, enter angle, a, b, c, tan theta, tan theta को use करांगे, because perpendicular divide by base, that is equal to tan theta, so tan theta is equal to a, b divide by bc, perpendicular divide by base, that is equal to tan theta, तो theta दी value किन्नी है, 60 degree, a, b दी value h, तो bc दी value किन्नी है, x, वैसे भी normally 99% case देवे, जदो दो angle आगे, तो आपना usually किया 10 theta ये apply कर दे, अगल याद रखो, जदो दो angle होनगे, mostly tower वड़े आजे कोई question होनगे, तो tan theta apply करांगे अपा, a, b दी value h, bc दी value किन्नी आई, x, 1060 किन्ना हुदा root 3, is equal to h by x, उस्तो बाद cross multiply, तो h किन्ना आगया, x root 3, अपने को लेकर relation आगया, height तो ये वाली distance देवेच, height is equal to x and root 3, ये आपर relation आगे use करांगे, ता ये नो name देता equation number first, होनगे अपर triangle केड़ी use करांगे, a, c, d था बढ़ेगी नहीं, क्योंकि आपन 90 degree चाहिए है, तो केड़ी triangle आएगी, a, b, d, in triangle, a, b, d, 10 of, होनगे angle किन्ना आगया, 30 degree, होनगे angle किन्ना बन रहे, angle of elevation, 30 degree, perpendicular किन्ना है, h, ते base किन्ना आगया, x plus 40, plus 40, क्योंकि base पूरा b, d, so that is x plus h, होन 10, 30, that is equal to 1 by under root 3, h, d value किन्नी है, होनगे अपर use करांगे h, d value क्योंकि x भी find करना है, जब x ना find करना होदा, फिर आप x d value put कर लेंदे, पर x भी find करना है, ते h भी find करना है, ता किन्ना आया, x under root 3, here divide by x plus 40, जथे अच्चा होथे, किन्ना आगया, x under root 3, होनगे अगें cross multiply, root 3, root 3, किन्ना होगया, 3x, इस साइड गया, multiply करके किन्ना आगया, अपने कोल x plus 40, देखो, root 3 नो, x root 3 नो, multiply किती, ता 3x आगया, इदर किन्ना आगया, x plus 40, होन जो x है, इन्नों आपा left side से लेके, so 3x minus x is equal to 40, so 2x is equal to 40, ता x दी value किन्नी आगी 40 by 2, so value of x is equal to 20 meter, मतलब जो पहला परश्या में दील, बाइस हो किन्ना है, अपने कोल, v meter, पर आपा पता ही करना है, height of tower, so h is equal to x and root 3, so h is equal to 20 root 3 meter, so that is the height of tower, so height of tower is equal to 20 root 3 meter, जे एक ये root 3 दी value देती है, तुसे एक ये solve कर सकते हो, otherwise ये नहीं अपना answer है, होने दार देखो, shortcut किया, shortcut, जदो हम ये angle 30 to 60 जा रहे है, तो याद रखो जो BC है, BC is equal to, अपने कोल किया गया, CD divided by 2, याद रखो जो अपने कोल ये वड़ा BC है, that is equal to CD divided by 2, and AB रवेल्यू किया आएगी, always BC under root 3, ये दो shortcut याद रखो, जदो अपने कोल किया, 30 to 60 angle है, तब BC रवेल्यू किया आएगी, CD divided by 2, तो AB रवेल्यू किया आएगी, BC into root 3, ये सी अपने कोल question number, part number sorry 13, next video देवेच आपा, कोई होर question है, discuss करांगे, hal крайी आएगी, जबसी है, से आएगी, के देवेशे, कैसे ही ऊंगे with 5-6,